Hello everyone, myself Amit Yadav, welcome to your Topper Bano. दोस्तों आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ेंगे Plantation. जैसा कि आपको पता है कि हम पढ़ रहे हैं class 9th history chapter 4 forest society and colonialism. तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अगर मैं आपको स्टोरी को रिकॉल कराऊँ कि पिछले वीडियो तक हमने क्या पढ़ा है, तो पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था स्लीपर्स ऑन द ट्रैक्स के बारे में। उसमें मैंने आपको बताया था कि स्लीपर्स जो हैं उसको किसे, वो किस तरह से डिफॉरेस्टेशन का कारण बने थे। मैंने बताया था कि आपको जो हमारे कंट्रीज में बहुत ही तेज़ी से जो रेल का पटरियाँ हैं वो बहुत ही तेज़ी से आगे बढ़ती जा रही थी, बिछाई जा रही थी, जिससे उन पे जो उनके नीचे जो स्लीपर्स लगे होते हैं, उनकी जो ट्रैक्स होती है, जो रेल की पटरी होती है, उसके सपोर्ट देने के लिए जो उस पर लकड़ियाँ लगी होती हैं, स्लीपर्स के जो होते हैं वो लकड़ी के बने होते थे उस समय। आज के समय पे सीमेंट के बने होते हैं, तो उस समय लकड़ी के बने होते थे। तो वो किस तरह से उन सभी चीज़ों को लेने में फॉरेस्ट को कितना ज़्यादा काटा गया था। फिर उसके बाद एक और एग्जांपल दिया था कि उसमें नेवी को किस तरह से जो नाव बनाने के लिए लोग लकड़ी काटे थे, जिससे बहुत ही ज़्यादा डिफॉरेस्टेशन हुआ था। अब देखिए ये हमारा एक और टॉपिक है उसी तरह से कि डिफॉरेस्टेशन Plantation के थ्रू कैसे हुआ, तो उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये हमारा इस चैप्टर का फोर्थ लेक्चर है। मैं हूं अमित यादव और आपका स्वागत है Topper Bano में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं, तो देखिए Plantation एक और, वही मैंने बोला कि Plantation और एक और जो है वो रीजन है किस चीज़ के लिए, डिफॉरेस्टेशन के लिए। और Plantation फार्मिंग जो है वो डिफॉरेस्टेशन का रूप ले लिया था। तो अब बात करते हैं कि अब Plantation फार्मिंग होता क्या है, पहले ये बता दीजिए, क्योंकि हम Plantation के बारे में पढ़ रहे हैं, Plantation फार्मिंग ही नहीं पता हो तो कैसे चलेगा। तो चलिए सबसे पहले ये जान लेते हैं। तो देखिए व्हाट इज़ Plantation फार्मिंग। तो देखिए it is a form of commercial farming in which crop is cultivated on a large tract of land for profit motive. अब यहाँ पर देखिए जो यहाँ पर अंडरलाइन वर्ड है उन पर ज़्यादा ध्यान दीजिए। तो ये एक तरह का कमर्शियल फार्मिंग है। कमर्शियल का फार्मिंग का क्या मतलब होता है, तो कमर्शियल फार्मिंग उसे कहते हैं जो फार्मिंग हम अपने प्रॉफिट के लिए करते हैं, ठीक है, जो हम कुछ रेवेन्यू जनरेट करने के लिए करते हैं, ठीक है। जैसे कि टी का, कॉफ़ी का, ये सारे जो क्रॉप्स होते हैं इससे हम रेवेन्यू ही जनरेट करते हैं। इससे मतलब कि और भी बहुत सारे जैसे रबर का, इन सारा चीज़ों का जो कमर्शियल फार्मिंग हम कहते हैं, मतलब कि जो प्रॉफिट के मोटिव से किया जा रहा हो, ठीक है, प्रॉफिट। वैसे सब कुछ, सब जितना खेती होता है उसमें भी कुछ ना कुछ प्रॉफिट होता है, लेकिन जिसे हम डायरेक्टली इनडायरेक्टली मतलब कि उसे बेच कर उससे प्रॉफिट निकालना चाहते हो तो उसे हम कमर्शियल फार्मिंग करते हैं, जिसे हम उसे मतलब कह सकते हैं कि रेवेन्यू जनरेट करने के लिए उसका फार्मिंग करते हो। आज के समय में लगभग सभी फार्मिंग जो है वो कमर्शियल ही हो गए हैं, ठीक है। पहले के समय में क्या होता था कि सारे के सारे जंगल रहते थे, अलग अलग तरह के जंगल रहते थे, ठीक है। तो उसमें मतलब कि जो उसमें लोगों को चाहिए था वो मतलब कि अपने से जाकर खुद हो जा मिल जाता था। लेकिन आज के समय में क्या है कि हम खुद लगाते हैं वो चीज़ को, ठीक है।
पहले के समय में क्या होता था कि कई तरह तरह के प्लांट्स जो हैं वो रहते थे, तो जिससे हमें मतलब कि अपने से नहीं लगाना पड़ता था, उन्हीं से मिल जाता। लेकिन आज के समय में हम खुद कमर्शियल फार्मिंग करते हैं, ठीक है। तो कमर्शियल फार्मिंग आपको क्लियर होना चाहिए कि उस फार्मिंग को जिसे हम जो रेवेन्यू कुछ मतलब कि प्रॉफिट के मोटिव से किया जाता है, ठीक है। In which crop is cultivated on a large tract of land for profit motive, ठीक है। यहाँ पर देखिए जो कमर्शियल फार्मिंग होती थी बहुत ही बड़े ट्रैक्ट पे, बहुत ही बड़े लैंड के एरिया पे होता था, ठीक है। और किस चीज़ के लिए होता था, प्रॉफिट मोटिव से, ताकि वो पैसा जनरेट कर सके, रिवेन्यू जनरेट कर सके, ठीक है। तो कमर्शियल फार्मिंग और Plantation फार्मिंग में क्या रिलेशन आपको समझ में आ जाना चाहिए। अगर आपके डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है इस पर कि what is a plantation farming, ठीक है, इस तरह से बनता है, या फिर क्वेश्चन आ सकता है कि व्हाट इज़ कमर्शियल फार्मिंग, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है, कमर्शियल फार्मिंग में भी आपको लिखना है commercial farming is a type of farming which, which has held to generate revenue, ठीक है, या uh, मतलब कि which is perform to generate the revenue, ठीक है, जिसे उस लिए परफॉर्म किया जाता है ताकि कुछ रेवेन्यू जनरेट किया जा सके, ठीक है। तो आपको कमर्शियल और Plantation फार्मिंग दोनों में अंतर होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद ये आपको क्लियर है ना कि Plantation फार्मिंग होता क्या है। तो चलिए अब बात करते हैं कि Plantation फार्मिंग में क्या क्या चीज़ मतलब कि उगाए जाते हैं, ठीक है। तो देखिए large large are natural forest were cleared to cultivate crops such as tea, coffee and rubber. देखिए अब देखिए Plantation फार्मिंग किया कैसे जाता था। अब ये देखिए जो Plantation फार्मिंग है ये स्टार्टिंग हुई थी कॉलोनियल गवर्नमेंट है। कॉलोनियल गवर्नमेंट कौन होते हैं, मैंने पिछले वीडियो में बताया था यार, याद कीजिए। कॉलोनियल गवर्नमेंट हम उसे कहते हैं जब कोई कंट्री किसी दूसरे कंट्री पर कब्जा कर लेता है, ठीक है। जिस तरह से ब्रिटेन ने हमारे इंडिया पर कब्जा किया था तो हम ब्रिटेन को अपना कॉलोनियल गवर्नमेंट बोलते हैं, ठीक है, कॉलोनियल गवर्नमेंट बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपको क्लियर होना चाहिए कि कॉलोनियल गवर्नमेंट क्या होता है। तो देखिए ये यहाँ पर क्या किया जाता है कि सबसे पहले नेचुरल फॉरेस्ट जो होता है उसे क्लियर किया जाता है। अब नेचुरल फॉरेस्ट क्या होता है, तो जो अपने से उगे हों, ठीक है, जो खुद उगे हों, ठीक है। जैसे जंगल पहले होते थे तो जंगल में कोई ये नहीं था कि कोई पेड़ लगाने जाता था, ठीक है, सारे के सारे पेड़ पौधे जो हैं वो खुद ही उगते थे, ठीक है, खुद ही जमते थे, ठीक है। तो उसे हम नेचुरल फॉरेस्ट कहते हैं। और नेचुरल फॉरेस्ट में कभी भी आपको एक तरह के ट्री देखने के लिए नहीं मिलेंगे। जहाँ भी आपको केवल एक ही तरह के ट्री देखने को मिलते हैं, उसका मतलब यही है कि मतलब कि वो जो है वो मैन मतलब कि आदमी ने लगाया, ठीक है। कहीं कहीं ऐसा होता है कि एक ही जगह के मतलब कि कई सारे पेड़ लिखेंगे, लेकिन आपको जा, अगर ज़्यादातर जंगल दिखेंगे तो उसमें कई सारी विभिन्नता होंगी, मतलब कि कहीं आम का पेड़ होगा तो कहीं दूसरा पेड़ होगा, कहीं दूसरा चीज़ पेड़ होगा, मतलब हर चीज़ का पेड़ होता है, ठीक है। तो क्या होता था, नेचुरल फॉरेस्ट को कट किया जाता था और उसके जगह पर क्या उगाए जाते थे, टी, कॉफ़ी, रबर, ठीक है। रबर के जो ट्री होते हैं, कॉफ़ी या फिर टी, इन सभी का खेती किया जाता था, ठीक है। To meet the Europe growing need, अब ये इसका क्या मतलब कि क्यों किया जाता है, वाई क्वेश्चन आता है कि वाई मतलब कि क्यों किया जाता था Plantation फार्मिंग, ठीक है, Plantation फार्मिंग क्यों किया जाता था।
तो इसका दो कारण था, ठीक है। यहाँ पर एक चीज़ लिखा है मतलब कि इस, इसी से दोनों दोनों पूरा होता है। सुना देखिए यूरोप ग्रोइंग नीड मतलब कि वहाँ पर देखिए यूरोप में कई सारे के नीड्स थे। पहला तो इंडस्ट्रियल यूज, ठीक है, इंडस्ट्रीज में इनका बहुत ही ज़्यादा डिमांड था, कॉफ़ी वगैरह चीज़ का सबका इंडस्ट्रीज में इतना डिमांड था। फिर उन लोगों को खाने के लिए, यानी कि समझ लीजिए कि मतलब कि इंडस्ट्रियल पर्पज़ से ही इसे बहुत ही ज़्यादा इसका यूज़ था। तो आपको ये क्लियर है ना कि Plantation फार्मिंग क्या होता है, ठीक है, किस कैसे परफॉर्म किया जाता है और क्या चीज़ मतलब कि क्यों किया जाता था, ठीक है, Plantation फार्मिंग क्यों किया जाता है। अब हम देखेंगे कि ये हमारे मतलब कि अफेक्ट कैसे किया, ठीक है। देखिए अब ये अफेक्ट कैसे करता है, तो growing industries and trade demanded this crops. Industries जितना ज़्यादा ग्रो हो रही थी, ठीक है, उतना ही ज़्यादा इसका डिमांड बढ़ रहा था, इन क्रॉप्स की डिमांड बढ़ रही थी, जिससे उतना ही ज़्यादा नेचुरल फॉरेस्ट का कटाई हो रही थी और उसकी जगह पर ये Plantation फार्मिंग किया जा रहा था। अब सोचिए जितना ही ज़्यादा मतलब कि इंडस्ट्रीज़ का डिमांड बढ़ रहा है, ठीक है, और एक तो इन, उस समय इंडस्ट्रीज़ बहुत ही तेज़ी से बढ़ रही थी, ठीक है, उसके बावजूद मतलब कि वो इतना ज़्यादा डिमांड करती थी तो क्या होगा, उनको मतलब कि पेड़ों की कटाई करनी पड़ेगी कि नहीं, क्योंकि उन्हें तो Plantation फार्मिंग करना है, तो Plantation फार्मिंग करने के लिए उन्हें मतलब कि नेचुरल फॉरेस्ट को हटाना होगा, तभी वो उस जगह पर कर पाएंगे। तो इससे क्या हुआ कि डिफॉरेस्टेशन बहुत ही तेज़ी से हुआ, vast area of land was cleared, बहुत ही बड़ी मात्रा में लैंड का एरिया जो है वो काट दिया गया, ठीक है, लैंड का एरिया काट नहीं दिया गया, लैंड पर जो फॉरेस्ट उगे थे उन्हें काट दिया गया, ठीक है। तो अब देखिए डिफॉरेस्टेशन बाय यूरोपियन Plantation प्लांटर्स, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पर एक और कारण बन जाता है कि यूरोप के जो प्लांटर्स थे उनसे भी ये डिफॉरेस्टेशन हुआ। तो आपको क्लियर हो गया ना कि Plantation किस तरह से मतलब कि हमारे जो फॉरेस्ट था उसे कैसे अफेक्ट किया, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पर डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है, ठीक है। मैं आपको यहाँ पर पूरा एक्सप्लेन कर देता हूँ, मैंने जो तीनों टॉपिक पढ़ाए थे, ठीक है, तीनों टॉपिक मैंने पढ़ाया था, land to be improved, sleepers on the tracks और यहाँ पर जो ये अपने Plantation, ठीक है, ये तीनों ही हमारे इंडिया में मेजर डिफॉरेस्टेशन के काज हैं। अब आपसे क्वेश्चन पूछता है, पाँच मार्क्स का क्वेश्चन आता है, तो देखिए अगर क्वेश्चन इस तरह से पूछा है what are the causes of deforestation in India, ठीक है, या फिर और भी किसी तरह से मतलब कि देखिए क्वेश्चन मतलब कि उसमें थोड़े वर्ड इधर उधर चेंजेस कर देगा, लेकिन आपका कंटेंट एक ही रहेगा। तो देखिए पाँच मार्क्स का क्वेश्चन आता है तो आप किस तरह से आंसर लिख सकते हैं। सबसे पहला तो टेन, आपको ये देखिए एक चीज़ याद रखना है कि आपको ये डायरेक्ट हेडिंग नहीं उतार देना है, तो आपको देखिए डायरेक्ट आपको हेडिंग नहीं डाल देना, जैसे कि लैंड टू बी इम्प्रूव्ड या फिर स्लीपर्स ऑन द ट्रैक्स या फिर जो भी ये Plantation इन, अरे तो आपको करना क्या है, इसमें मैंने आपको कई सारे टॉप कई सारे पॉइंट्स बताए, ठीक है, एक एक हेडिंग में कई सारे पॉइंट है। जैसे कि फर्स्ट हेडिंग को ही लेके चलिए, तो अगर आपको पूछता है क्वेश्चन कि what are the causes for the deforestation in India या what are the reason for deforestation in India, तो आपको आप पॉइंट्स में लिख सकते हैं for the growing population of India there was a lot of requirement of food, that's why the farmers of India started the started the increasing of boundaries boundaries of their her fields, that's why they cut the forest. मतलब इतना बड़ा आपको नहीं लिखना है, इससे शॉर्टकट में करके लिखना है, ठीक है। उसी तरह एक और भी है कि स्लीपर्स ऑन द ट्रैक से उठा सकते हैं, और उसमें भी मैंने आपको बताया था अर्बन के अर्बन, उसमें देखिए जो लैंड टू बी इम्प्रूव था उसमें पाँच छः पाँच पॉइंट लगभग बताए गए थे, तो उन सभी को आपको एक एक कंबाइन एक एक से उठा कर से लिख सकते हैं। अब, अब आपका आंसर जो है बहुत ही अच्छा बन जाएगा, ठीक है। आपको अच्छे से उसमें मतलब कि सब कुछ कंटेंट मैंने दे दिया है, उसमें मिर्च मसाला डालना है और आपको लिख देना है, ठीक है। तो आपको अच्छे से लिखना है और मुझे लगता है कि आपका ये जो टॉपिक है ये पूरे अच्छे तरह से क्लियर हो गया होगा। तो चलिए मिलते हैं एक और नए वीडियो में एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ।